क्या आप मेरी वॉइस सुन पा रहे हैं? गुड मॉर्निंग, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Khan global studies banking channel पर। चैनल का नाम है banking exams Khan global studies. Good morning, very good morning, very good morning, सभी का स्वागत है। अमरेंद्र, प्रिया, अंकित, सोनिया, सुरजीत। आज 4 दिसंबर है, मंडे है, तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के Current Affairs की। जो लोग हमारे साथ पहली बार जुड़ रहे हैं उनको बता दें कि हमने 30 नवंबर से SBI clerk को डेडिकेटेड करता हुआ टारगेट बैच शुरू किया है। सिर्फ यूट्यूब के लिए है। 2 महीने के अंदर हम जो है सभी सब्जेक्ट्स जो SBI clerk के हैं वो कंप्लीट करने वाले हैं। चलिए, बिल्कुल बिल्कुल, आज नेवी डे है, आप सभी को नेवी डे की बहुत बहुत शुभकामनाएं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि नेवी का जो स्टैब्लिशमेंट है वो 1950 में हुआ था और वो 26 जनवरी को हुआ था। 1950 में 26 जनवरी को नेवी का स्टैब्लिशमेंट हुआ था, लेकिन हम लोग नेवी डे 4 दिसंबर को मना रहे हैं, 26 जनवरी को नहीं मनाते। तो आपको बता दूं उसकी वजह 1971 में हमारी नेवी ने पाकिस्तान से वॉर के दौरान पीएनएस खैबर जो है, पाकिस्तान नेवल शिप जिसे बोला जाता है पीएनएस खैबर समेत 4 पाकिस्तानी जहाज जो है वो तबाह कर दिए थे, युद्धपोत तबाह कर दिए थे। और हमारी नौसेना के इसी शौर्य को याद करने के लिए 4 दिसंबर को मनाया जाता है नेवी डे। उम्मीद है आपको ये इंफॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं और आज की खबरों पर फोकस करते हैं जो बड़ी इंटरेस्टिंग सी है और ये लगातार जो है वो खबरों में है और उसकी वजह है कि भैया क्लाइमेट समिट जो है यूएई में हो रही है और अब जो है लीड आईटी 2.0 की लॉन्चिंग हो गई है। क्लियर है? तो भैया देखो सिंपल सी बात है, लीड तो मतलब है लीडरशिप वाला लीड और आईटी का मतलब है इंडस्ट्री ट्रांजिशन, इंडस्ट्री ट्रांजिशन। तो इंडस्ट्री ट्रांजिशन बेसिकली दोस्तों आपको बता दूं लीड आईटी की शुरुआत हुई थी 2019 में, 2019 में, क्लियर है। और अब जो है क्या हो गया है, लीड यहां पर ये जो है बेसिकली आईटी 2.0 शुरू हुआ है अब 2023 में, और कहां पर शुरू हुआ है? यूएई में। लक्ष्य सीधा सा इसका क्या है, इसका लक्ष्य क्या है? तो इसका लक्ष्य ये है कि जो हमारी इंडस्ट्री है उन इंडस्ट्री को ट्रांजिट किया जाए, मतलब वो जो कार्बन एमिट कर रही हैं, वो जो फॉसिल फ्यूल यूज कर रही हैं, उससे उन्हें रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ शिफ्ट कर दिया जाए और जो कार्बन फुटप्रिंट है उन्हें रिड्यूस किया जाए। नहीं नहीं बेटा, बिल्कुल रोज इस टाइम पे शुरू नहीं होगा, रोज 8:30 पे ही शुरू होगा, 8:30 पर ही शुरू होगा, 8:30 एम ही ये टाइम है बेटा, रोज का टाइम है। आज आपको जो असुविधा हुई उसके लिए खेद है, लेकिन हमारा रोज का जो टाइम है 8:30 एम ही है शार्प, जैसे अभी तक हम शुरू करते आए हैं वैसा ही ये रहेगा, बिल्कुल क्लियर है। चलिए, तो मैंने बताया कि भैया लीड आईटी 2.0 जो है 2023 में शुरू हुआ है और इसका उद्देश्य क्या है, तो इंडस्ट्री को ट्रांजिट करना, जैसे कि सीमेंट इंडस्ट्री, स्टील इंडस्ट्री, है ना, जो बड़े बड़े उद्योग हैं उनको जो है ट्रांजिट करना इसका उद्देश्य है। जैसे मैं आपको बताऊं तो अब स्टील हो गया, आयरन हो गया, एल्यूमिनियम हो गया, आयरन एल्यूमिनियम जिनका ज्यादा प्रयोग होता है फिलहाल, पहले उनको जो है लक्ष्य में रखा गया है। क्लियर है? इनसे क्या करना है, कार्बन फुटप्रिंट कम करना है, कार्बन फुटप्रिंट प्रिंट जो है वो क्या करना है, रिड्यूस करना है। क्लियर है? अच्छा, अब वर्ल्ड का मैं लक्ष्य आपको बता चुका हूं, वर्ल्ड वाइड विश्व का जो लक्ष्य है वो क्या है, तो विश्व का लक्ष्य जो है वो जीरो कार्बन, रोज आपको याद करा रहा हूं ताकि जबान पे रट जाए, जीरो कार्बन बाय 2050। अच्छा, एक खुशखबरी है बच्चों, और वो खुशखबरी है क्या बता दूं कि भैया भारत ने प्रस्ताव दिया है, इसी में कॉप 28 की मीटिंग में, कॉप 28 की मीटिंग में भारत ने प्रस्ताव दिया है। अब भारत ने प्रस्ताव काहे का दिया भैया, तो भारत ने प्रस्ताव दिया है कि 2028 में कॉप 33 का आयोजन का भारत जो है वो आयोजन करना चाहेगा, करेगा, ऐसा भारत की तरफ से प्रस्ताव गया है। हालांकि ये जो है औपचारिकता मात्र है, ये पास भी हो जाएगा। तो कॉप 33 का आयोजन का प्रस्ताव भारत की तरफ से दिया गया है और आप ध्यान रखेंगे किस वर, किस ईयर के लिए दिया गया है, तो ये जो है वो 2028 के लिए दिया गया है। जो लोग पहली बार जुड़े हमारे साथ, आपको बता दूं कॉप मतलब होता है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज, है ना। जलवायु परिवर्तन में कार्बन उत्सर्जन कम करने के लिए ये मीटिंग होती है कॉप, सीओपी। पहली बार शुरू हुई थी 1995 में, 1995 में बर्लिन, बर्लिन जर्मनी में। ये फर्स्ट कब शुरू हुआ था? 1995 में शुरू हुआ था।
और अभी जो है इस साल कौन सी हुई है, तो इस साल जो है ये कॉप 28 चल रही है, यूएई में चल रही है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। बिल्कुल बिल्कुल, ये भारत के लिए जैसे अभी हमने जी ट्वेंटी का आयोजन किया, सफल आयोजन किया, अठारहवें जी ट्वेंटी का आयोजन किया, और हम जो है काफी हद तक विश्व में अपनी बात पहुंचाने और अपना लोहा मनवाने में जो है आगे रहे। ऐसे ही अगर कॉप 33 जो है ये इससे बड़ी मीटिंग है दोस्तों, कॉप 33 है ना, और ज्यादा, अभी तो सिर्फ 20 देशों के लोग आए थे, लेकिन कॉप 33 में तो और ज्यादा बड़ा आयोजन होने जा रहा है, है ना। आपको बता दूं कि 195 कंट्री, सॉरी 197 कंट्रीज जो हैं वो पेरिस जलवायु सम-, समझौते में शामिल थी और 179 तो साइन भी कर चुकी है। तो आप खुद समझ लीजिए कि दुनिया के हर देश से एक ना एक डेलीगेशन जो है वो आता है, तो ये और बड़ा आयोजन होगा और भारत की लीडरशिप पर एक और मोहर लग जाएगी। अ, यहां पर इसे जो है वो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट अगला जो है हमारा अयोध्या में श्रीराम एयरपोर्ट बनके तैयार हो गया। जैसे कि आप जानते हैं कि 22 जनवरी, 22 जनवरी को जो है एक बड़ा उत्सव शुरू होना है और वो है भैया मंदिर में श्री राम जी की स्थापना, है ना, श्री राम प्राण प्रतिष्ठा प्रतिष्ठा। और इतने बड़े आयोजन को देखते हुए जो है पास में ही श्री राम इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है वो तैयार कर लिया गया है। आपको बता दूंगा कि 22 जनवरी से ये शुरू भी हो जाएगा, प्राण प्रतिष्ठा से पहले शुरू हो जाएगा। अच्छा, 500 लोगों की जो है यहां पर व्यवस्था है। और दूसरी बात यह कि इसका अगर मैं आपसे बताऊं कि लागत क्या है तो 320 करोड़ रुपए, 320 करोड़ रुपए की लागत से ये एयरपोर्ट जो है वो तैयार हुआ है बनके, बहुत जल्दी शुरू हो जाएगा। और 2200 मीटर, 2200 मीटर का जो है यहां पर रनवे है। क्लियर है? तो कहने का मतलब यह है कि अयोध्या जो है वह पूरी तरह से तैयार है। क्लियर है? और आपको बता दूं सबसे पहली, सबसे पहली जो उड़ान भरेगा वो कहां पर भरेगा इस एयरपोर्ट के लिए, तो ये इंडिगो की जो है, इंडिगो एयरलाइंस, इंडिगो एयरलाइंस, ठीक है। अच्छा, इंडिगो एयरलाइंस जो एयरपोर्ट पर उड़ान भरेगी वो कहां के लिए, तो भैया दिल्ली के लिए सबसे पहले और साथ-साथ अहमदाबाद के लिए। पहली फ्लाइट यहां के लिए शुरू होगी, दिल्ली और अहमदाबाद के लिए, ठीक है। तो ये श्री राम इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो मैंने आपको बता दिया है फटाफट। अच्छा, सब लोगों को ये बात क्लियर हुई, समझ में आई तो फटाफट थंब इंप्रेशन दे दीजिए, सब लोग फटाफट जल्दी से बता दीजिए, क्लियर हुआ एकदम? सब लोग जो है थंब इंप्रेशन दे दीजिए।
हम सब क्लियर है सबको? चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है अगली खबर, दुनिया के महंगे शहरों की लिस्ट है ना जारी हुई है। दुनिया के रहने लायक जो सबसे महंगे शहर हैं कॉस्ट ऑफ लिविंग के हिसाब से उनकी जो है लिस्ट जारी हुई है। और यूके में बेस्ड जो है एजेंसी है, यूके बेस्ड एजेंसी, उसका नाम है the economic intelligence unit, economic intelligence unit, intelligence unit, ठीक है। तो इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट ने जो है ये आ, सर्वे किया है, ये रिपोर्ट जो है वो दी है दुनिया के सबसे महंगे शहरों की। और आपको बता दूं कि इस बार <coughs> दो शहर जो हैं वो टॉप पोजीशन पर हैं, फर्स्ट पोजीशन पर हैं। और वो कौन कौन से शहर हैं जो फर्स्ट पोजीशन पर है तो आपको बता देता हूं। पहले जो है वो है ज्यूरिक, ज्यूरिक जो है वो स्विट्जरलैंड में है, है ना। और दूसरा जो है वो सिंगापुर, सिंगापुर। ये जो है टॉप पोजीशन पर है, आप ध्यान रखेंगे, टॉप पोजीशन पर है, फर्स्ट पोजीशन पर है। रहने लायक सबसे महंगे जो शहर है वो ज्यूरिक स्विट्जरलैंड का है और सिंगापुर सिटी जो है या सिंगापुर जो है वो सबसे महंगा है दोस्तों, आप ध्यान रखेंगे। क्लियर है? अच्छा, फिर उसके बाद आपको बता दूं कि इसके बाद नंबर आता है फिर आपका न्यूयॉर्क का, न्यूयॉर्क का, और फिर इसके बाद नंबर आता है जिनेवा का। जिनेवा भी जो है वो स्विट्जरलैंड में ही है, है ना, ये ध्यान रखेंगे आप। अच्छा, हमारे यहां से जो है सबसे रहने लायक महंगे शहरों में कौन कौन से हैं इंडिया से? तो इंडिया से जो है कॉस्टलीएस्ट सिटी, सबसे महंगे शहर, सबसे महंगे शहर रहने लायक शहरों में इस बार नंबर वन पर जो आया है, मतलब भारत में अगर मैं बताऊं तो दिल्ली जो है जो है उसका नाम है, इस बार मुंबई का नाम जो है इसमें नहीं है, <coughs> दिल्ली का नाम है। और फिर आपको बताऊं तो चेन्नई, अहमदाबाद और जयपुर, चेन्नई, अहमदाबाद और जयपुर, ये भैया रहने लायक सबसे महंगे शहर हैं। और दोस्तों दुनिया का सबसे सस्ता शहर, सबसे सस्ता शहर, मैं जो है कलर चेंज कर लेता हूं, सबसे सस्ता शहर, सबसे सस्ता शहर, तो सबसे सस्ता शहर है दमिश्क, दमिश्क जो है वो कहां की राजधानी है? सीरिया की राजधानी है और ये सबसे सस्ता शहर है दोस्तों, आप याद रखेंगे। क्लियर है? चलिए अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट खबर की तरफ। इसको जो है स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अपने दिमाग में जो है छप जाना चाहिए बिल्कुल। चलिए आगे बढ़ते हैं। बाकी देखो महंगाई तो सब जगह है, यहां पर सबसे महंगे की बात हो रही है, आप लोग भावुक हो जाते हैं। बढ़िया सुंदर सी कार है ऊबर ग्रीन, और ऊबर ग्रीन को जो है मंजूरी मिल गई है। और ये मंजूरी कहां पर मिल गई है? बेंगलुरु में। बेंगलुरु में, बेंगलुरु में जो है ये मंजूरी मिली है। किसको मिली है? ऊबर ग्रीन को, ऊबर ग्रीन, ठीक है। अच्छा, ऊबर ग्रीन का मतलब क्या है? तो यहां पर भैया सीधी सी बात है, ईवी टैक्सी, इलेक्ट्रिकल है ना व्हीकल, ईवी टैक्सी की जो है वो शुरुआत होगी। ऊबर जो है ये शुरुआत कर रहा है, है ना। अच्छा, आपको ये भी बता दूं कि ऊबर जो है वो यूएसए की कंपनी है। कहां की कंपनी है? यूएसए की कंपनी है। और ऊबर की शुरुआत जो है दोस्तों मैं आपको बताऊं 2009 या 11, मैं कंफर्म कर लेता हूं एक बार। ऊबर की शुरुआत 2009, बिल्कुल करेक्ट, हम सही बात कर रहे थे, 2009। गलत लिखने से अच्छा है एक बार आप कंफर्म जरूर करें, याद करें। ऊबर की शुरुआत 2009 में हुई थी, यूएसए में हुई थी। इलेक्ट्रिक व्हीकल अब बेंगलुरु में शुरू हो रहे हैं। और आपको बता दूं कि बेंगलुरु जो है वो ऐसा करने वाला दूसरा शहर है, दूसरा शहर है भारत का, दूसरा शहर है। तो आपसे पूछा जाएगा पहला शहर कौन सा है जहां पर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स जो है, ईवी टैक्सी जो है शुरू हुई, तो पहला शहर जो है वो मुंबई है। मुंबई में भी जो है ईवी टैक्सी स्टार्टेड हो चुकी है, ईवी टैक्सी जो है वो शुरू हो चुकी है, शुरू हो चुकी है, ठीक है। अच्छा, लेकिन आपको बता दूं ऊबर जो है अपनी ग्रीन टैक्सी के लिए जो है वो कौन सा बेसिकली व्हीकल यूज कर रहा है, कौन सा व्हीकल जो है वो उपयोग में लाएगा, तो भैया वो बड़ी सुंदर सी कार है टाटा की, टाटा टिगोर ईवी। टाटा टिगोर जो है ईवी जो है ये यूज की जाएगी उबर के द्वारा बेंगलुरु में, जिससे कि देखो सीधी सी बात है, आजकल आप पर्यावरण से संबंधित जो भी न्यूज पढ़ते हैं उसमें हर जगह सिर्फ एक ही काम है, कार्बन फुटप्रिंट्स कम करना, कार्बन का उत्सर्जन कम करना। क्लियर है? और भारत ने अपना लक्ष्य कब तक का बना के रखा है यह भी याद रख लो। दुनिया का लक्ष्य 2050 जरूर है, लेकिन भारत ने प्रैक्टिकली भाई कब तक हम कर पाएंगे, तो हमने 2070 ये नेट जीरो कार्बन का लक्ष्य जो है हमने दिया या रखा है अपने लिए, है ना। जीरो कार्बन का लक्ष्य भारत ने कितना रखा है? 2070, ये अच्छे से याद रख लो, 2070 तक। ओके, चलिए भैया फटाफट जो है छाप लीजिए अच्छे से, जो है इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
आ, अमरेश बेटा आपको कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, इन दो महीनों में यूट्यूब पर ही आपको पूरी प्रिपरेशन की कराई जाएगी, चाहे वो बैंकिंग हो, जनरल अवेयरनेस हो, मैथ्स हो, रीजनिंग हो, इंग्लिश हो, current affairs हो, सब जो है वो आपको यहीं यूट्यूब पर अगले दो महीने पढ़ाया जाएगा। तो इसलिए अभी तो फिलहाल आप अपनी प्रिपरेशन पर ध्यान दीजिए, है ना। बिल्कुल जो भी इंफॉर्मेशन होगी आप तक जरूर पहुंचाएंगे, लेकिन अभी तो वादा यह है कि आपको जो है दो महीने हम बिल्कुल फ्री जो है जब तक आपका फाइनल sbi clerk का एग्जाम नहीं हो जाता आपको पढ़ाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, अगला जो हमारी न्यूज है उस पर आ जाते हैं। जोशी मठ के लिए रिकवरी योजना मंजूर कर ली गई। दोस्तों आपको बता दूं कि दिसंबर टू जनवरी है ना 2022-23 के दौरान, अभी मतलब इसी साल, पिछले साल दिसंबर जो है 2022 और जनवरी 2023 के दौरान जो है कुल 12 दिन के अंदर, 12 दिन के अंदर जो है में जोशी मठ जो जगह है हमारी, जोशी मठ, जोशी मठ में जो है जमीन बेसिकली 5.4 सेंटीमीटर धस गई थी, धस गई थी, धस गया था जमीन, क्लियर है। और अब जो है काफी नुकसान पहुंचा, ये देखा आपसे देख सकते हैं पहाड़ों पर ऐसे बचा, बसा हुआ है जोशी मठ। बिल्कुल आईबी के भी जो है ऐसा कोई भी इनमें से current affairs नहीं है जो आईबी में नहीं आएगा बेटा, क्लियर है। हाँ ये अलग बात है कि आईबी में आपको और भी पढ़ना है, लेकिन इनमें से ऐसा कोई भी current अफेयर नहीं है जो आप आईबी में एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो। सारा कुछ जो है आप इंटेलिजेंस ब्यूरो में भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए current affairs बड़े ध्यान से पढ़िए। तो मैंने बताया कि 12 दिन के अंदर जोशी मठ जो है 5.7 मीटर जो है वो धस गया था अंदर, और इसके लिए जो है अब रिकवरी योजना मंजूर कर ली गई है जोशी मठ के लिए। और उसके लिए आवंटन कितना किया गया है, राशि का आवंटन दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा एक हजार छह सौ अट्ठावन करोड़ रुपए, एक हजार छह सौ अट्ठावन करोड़ रुपए इसके लिए राशि जो है वो आवंटित की गई है। और दोस्तों आपको बता दूं कि इसमें दोनों का योगदान होगा, मतलब केंद्र और राज्य मिलकर, केंद्र और राज्य जो है दोनों मिलकर ये राशि दे रहे हैं, केंद्र और राज्य मिलकर दोनों मिलकर ये राशि दे रहे हैं, है ना। और ये जो आ, केंद्र देगा है ना वो एनडीआरएफ फंड से देगा, नेशनल डिजास्टर रिस्पांस फंड जो है, relief fund, sorry national disaster relief fund, और ये स्टेट डिजास्टर रिलीफ फंड ये एसडीआरएफ से देगा, क्लियर है। तो ऐसे करके जो है दोनों सरकारें मिलकर ये बेसिकली पैसा उपलब्ध कराएंगी जोशी मठ को रिकवर करने के लिए। और ये रिकवरी योजना जो है तीन वर्ष के अंदर लागू होगी। आपसे पूछा जाएगा तो कितने वर्ष के अंदर, तीन वर्ष में।
में लागू होगी। क्लियर है? तीन वर्ष लगेंगे इसमें, तीन वर्ष, क्योंकि वो ऑब्वियसली पूरा जोशीमठ जो है वो तितर बितर हो गया था, सारे मकान, सड़कें जो हैं और इंफ्रास्ट्रक्चर जो है पूरा धंस गया था, लोगों ने अपने घर जो है वो छोड़ दिए थे। अब धीरे धीरे जो है लोग वापस आ रहे हैं। तो इसीलिए आप ध्यान रखेंगे कि भैया ये जो है वो रिकवरी योजना है, तीन साल के अंदर जो है वो लागू हो पाएगी। बिहार में मिशन दक्ष लागू कर दिया गया है ना। अब मिशन दक्ष जो है वो क्या है? तो भैया कमजोर छात्र जो हैं, कमजोर छात्रों की मदद, छात्रों की मदद। अब ये कैसे की जाएगी कमजोर छात्रों की मदद? तो हर शिक्षक जो है ना, हर एक टीचर, हर शिक्षक क्या करेगा, तो हर शिक्षक जो है वो पांच स्टूडेंट्स है, पांच स्टूडेंट्स है, हाँ पांच है बिल्कुल, पांच बच्चों को जो है अडॉप्ट करेगा, अपनाएगा, क्लियर है, और उसकी मदद करेगा पढ़ाई में करेगा। जो भी कमजोर बच्चे हैं उनको टीचर अपनाएगा, उनकी मदद करेगा। अच्छा, फिर मार्च में एग्जाम होगा, मार्च में डिस्ट्रिक्ट लेवल का जो है वो एग्जाम होगा, और अगर एग्जाम में बच्चे पास नहीं होते हैं, अगर फेल हो जाते हैं, तो भैया टीचर पर, टीचर और प्रिंसिपल पर कार्रवाई की जाएगी, पर कार्रवाई। और आपको बता दूं इसका फायदा लगभग 25 लाख स्टूडेंट्स को मिलने वाला है। 25 लाख जो कमजोर विद्यार्थी हैं उनको जो है इसका फायदा मिलने वाला है, 25 लाख कमजोर विद्यार्थियों को। तो आपसे पूछा जाएगा, है ना। <coughs> Mister Mehul, you don't need any book dear, just attend class regularly. आप क्लासेस अटेंड कीजिए रेगुलरली, सुबह साढ़े आठ से लेके और दोपहर तीन बजे तक जो है क्लासेस होंगी, हर सब्जेक्ट की क्लासेस होंगी। आपको पीवाईक्यूज भी प्रोवाइड किए जाएंगे, प्रैक्टिस भी आपको कराई जाएगी, क्लियर है। तो पीडीएफ्स भी जो है आपके साथ टेलीग्राम पर शेयर कर दिए जाते हैं। ये ऊपर आप देख रहे हो कमेंट सेक्शन में आप, है ना, टी डॉट मी लिखकर आप जो है यहाँ पर प्रैक्टिस भी कर सकते हैं, क्लियर। तो इसीलिए ध्यान रखें कि पीडीएफ जो है वो टेलीग्राम चैनल पर आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो आपको कोई बुक की जरूरत मुझे नहीं लगता है, बुक में भी उलझे रहोगे, बुक खत्म भी नहीं होगी और ऐसे एक एक साइड में आप रख दोगे, क्लियर है। तो बेहतर है कि आप बुक की तरफ ना जाएं और इस पर ध्यान दें। तो भैया मिशन दक्ष बिहार में जो है वो शुरू की गई। अच्छा, बिहार के शिक्षा मंत्री का नाम याद कर लो, इतना अच्छा जो है काम कर रहे हैं, तो बिहार के शिक्षा मंत्री कौन है, जल्दी बताओ भैया, कोई है बिहार से शिक्षा मंत्री? चंद्रशेखर, चंद्रशेखर, चंद्रशेखर जो है वो बिहार के शिक्षा मंत्री हैं दोस्तों, ध्यान रखिए आप।
चलिए नेक्स्ट है, अगला है, नवंबर में जीएसटी का संग्रह जो है 15% बढ़कर 1.68 लाख करोड़ हो गया। क्लियर है? नवंबर में जीएसटी का कलेक्शन कितना रहा? 1.68 लाख करोड़ रुपीस हुआ। अच्छा, और 2023 में, 2023 में ये सिक्स्थ टाइम ऐसा हुआ है, है ना। क्या हुआ है सिक्स टाइम ऐसा? ऐसा हुआ है कि वो 1.6 लाख करोड़ को क्रॉस किया, करोड़ को रुपए को पार किया। तो ये अपने आप में अच्छी बात है दोस्तों। क्लियर है? अच्छा, लेकिन एक और बात आपको बता दूं कि आंकड़े तो ये कहते हैं कि भैया इससे पहले भी अच्छा कलेक्शन रहा, अक्टूबर में रहा। अक्टूबर में कितना रहा? तो अक्टूबर में 1.72 लाख करोड़ रुपीस रहा, 1.72 लाख करोड़ रुपीस रहा। लेकिन पिछले बार के कंपैरिजन में अगर बात करें, है ना, इसी समय की, तो भैया 15% बढ़ा है पिछले साल से और 1.68 लाख करोड़ रुपीस का जीएसटी कलेक्शन। ये जीएसटी कलेक्शन आपको याद होना चाहिए। क्लियर है? जैसे मैंने अभी रिसेंट आपको बता दिया, अक्टूबर का याद कर लो 1.72 लाख करोड़ रुपीस हो गया और नवंबर का 1.68 लाख करोड़ रुपीस जो है वो जीएसटी कलेक्शन हमें यहां देखने को मिला है। क्लियर है? चलिए अब आगे बढ़ते हैं। यहां पर दो इंफॉर्मेशन भाई, जीएसटी के बारे में सब जानते ही हैं, है ना। जीएसटी में एक होता है आपका सीजीएसटी, एक होता है एसजीएसटी, एक होता है आईजीएसटी, है ना। मुझे इन सब के बारे में बताने की जरूरत नहीं है, सिंपल सी बात है, अगर कोई प्रोडक्ट एक ही राज्य में बिक रहा है तो ये दोनों लगते हैं, है ना। एक ही राज्य में बन रहा है और एक ही राज्य में बिक रहा है तो ये दोनों टैक्स लगते हैं, सीजीएसटी और एसजीएसटी आधा आधा लगता है। जैसे मान लो कोई बल्ब बिक रहा है तो बल्ब पर जो टैक्स है वो 18% लगता है, 18% जीएसटी मान लीजिए डिसाइडेड है बल्ब पर। तो अब अगर वो एक ही राज्य में बन रहा है और बिक रहा है तो सीजीएसटी लग जाएगा 9% और एसजीएसटी लग जाएगा, सेंट्रल गुड्स एंड सर्विस 9%, स्टेट गुड्स एंड सर्विस 9%। तो ऐसे करके 18% आधा आधा बढ़ जाएगा दोनों में, एक ही राज्य में। लेकिन अगर किसी और राज्य में बल्ब बनता है और किसी और राज्य में बिक रहा है तो फिर वहां पर एक ही जो है गवर्नमेंट वो टैक्स वसूलती है, that is IGST, integrated goods and service tax. पूरा 18% जो है ये केंद्र के पास जाएगा। हालांकि केंद्र सरकार बाद में इसे राज्यों में डिस्ट्रीब्यूट कर देती है। क्लियर है? तो अलग-अलग राज्य की कंडीशन, अलग राज्य अलग राज्य में अगर प्रोडक्ट बन रहा है और बिक रहा है तो आईजीएसटी लगता है, एक ही राज्य में बन रहा है और बिक रहा है तो दोनों टैक्स लगते हैं। जब भी आप रेस्टोरेंट में खाना खाने जाते होगे अपने शहर के, तो वहां पर जो बिल मिलता होगा जिस पर पांच परसेंट टैक्स या बारह परसेंट टैक्स अगर लगता है, तो अगर बारह परसेंट टैक्स लगा तो छह छह परसेंट डिवाइड होकर सीजीएसटी और एसजीएसटी आपको मिलता होगा। क्लियर है दोस्तों? चलिए अब आगे बात करते हैं। नेक्स्ट, जल शक्ति मंत्रालय ने दिल्ली में जल इतिहास उत्सव आयोजित किया। क्लियर है? ध्यान रखें, जल शक्ति मंत्रालय ने क्या किया है? जल इतिहास। तो अब जल शक्ति मंत्रालय ने किया तो सबसे पहले इनके मंत्री जो है उनका नाम लिख लेते हैं, गजेंद्र सिंह शेखावत। क्या है? गजेंद्र सिंह शेखावत, गजेंद्र सिंह शेखावत। भैया पुराने वाटर रिसोर्सेज संभाल के रखना, उनकी मरम्मत करते रखना, नए बनाना, ये बेसिकली जल इतिहास उत्सव जो है, महोत्सव है, उसका इसका उद्देश्य है। अच्छा, स्थान कहाँ है? तो स्थान जो है फोटो में भी आपको दिख रहा होगा, जहाज महल। क्लियर है? जहाज महल में जो है, है ना, दिल्ली, दिल्ली में जहाज महल में जो है ये आयोजित किया गया था दोस्तों, आप ध्यान रखेंगे। इसके बारे में कुछ खास बातें जो मैं आपको बताना चाहता हूं वो ये है कि पहली बात तो थीम आप याद रखिए, थीम जो है इसकी source sustainability for drinking water, है ना, ध्यान रखेंगे। थीम जो है क्या है? Source sustainability for drinking water, drinking water, source sustainability for drinking water, ये जो है वो थीम है, मतलब विषय है। <clears throat> मतलब सस्टेनेबिलिटी का मतलब क्या होता है? सततता, सतत, निरंतर जो है पीने का पानी उपलब्ध रहे, है ना, ऐसे जो है वो सोर्स बनाना, ऐसी जो है सस्टेनेबिलिटी को तय करना, ये जो है इसका थीम है दोस्तों, ध्यान रखेंगे, जिसके हिसाब से ये जो है महोत्सव मनाया जा रहा है, जल इतिहास उत्सव। और कहां पर मनाया गया? दिल्ली में। अच्छा, ये जो तालाब आपको दिख रहा है जहाज महल में, ये जो है तालाब का नाम है शमसी तालाब। तालाब का नाम क्या है? शमसी तालाब। और शमसी तालाब जो है इसकी मरम्मत हुई है, है ना, इसकी मरम्मत की गई है, रिस्टोरेशन किया गया है इसका, है ना, इसी योजना के तहत किया गया है दोस्तों, ये भी आपको ध्यान रखना है। क्लियर है? और ऐसे करीब 150 डिस्ट्रिक्ट जो हैं वो चुने गए, 150 जिले जो हैं चुने गए हैं जहां पर ऐसे इसी तरह के जो है काम करवाए जाने हैं, तो ये आप याद रखिएगा सारा, ठीक है। चलिए अब आगे बात करते हैं, नेक्स्ट है, अगला है।
आरबीआई ने बॉन्ड समादोषण निपटान पर Bank ऑफ इंग्लैंड के साथ समझौता किया। अब देखो सिंपल सी बात है, रिजर्व Bank ऑफ इंडिया है, रिजर्व Bank ऑफ इंडिया ने क्या किया है, तो रिजर्व Bank ऑफ इंडिया ने पैक्ट साइन किया है, है ना। पैक्ट साइन किया मतलब समझौता किया है। किसके साथ किया है? Bank ऑफ इंग्लैंड के साथ समझौता किया है। क्यों किया है, क्यों किया है? तो भैया ताकि इंग्लैंड के लोग या यूके के लोग, यूके के लोग भारत के बॉन्ड में पैसा लगा सकें, भारत के बॉन्ड्स में, बॉन्ड्स में आसानी से पैसा लगा सके, आसानी से पैसा लगा सके, लगा सके। मतलब क्या है भैया, ये आसानी से पैसा लगा सके, ये बॉन्ड्स हैं क्या? तो सिंपल सी बात दोस्तों, आपको सबको पता है कि बॉन्ड बेसिकली क्या होता है। तो बॉन्ड वह दस्तावेज है, वह दस्तावेज है, है जिससे मुझे यहां पर जो है बेसिकली गवर्नमेंट बॉन्ड बोलना चाहिए, गवर्नमेंट बॉन्ड। हालांकि इसमें प्राइवेट बॉन्ड भी काम करेंगे, लेकिन स्पेशली फोकस इस पे गवर्नमेंट बॉन्ड पे, जिससे कि जिससे गवर्नमेंट जो है वो जनता से उधार लेती है, गवर्नमेंट जनता से से उधार लेती है, उधार लेती है। ठीक है, देखिए सिंपल सी बात है, अपने खर्चे पूरे करने के लिए जब सरकार को पैसा कम पड़ता है तो सरकार जनता से उधार लेती है। पर जनता को यह भरोसा कैसे हो कि सरकार हमें पैसा लौटाएगी, तो उसके लिए सरकार अपना एक वचन पत्र देती है या एक तरह से एक अनुबंध पत्र देती है, बॉन्ड देती है कि भैया ये आपने हमें दो लाख दिया या पांच लाख दिया, ये लो पांच लाख का बॉन्ड। ये इस बात की गारंटी है कि हमने आपसे उधार लिया है और ये पांच साल का बॉन्ड है, तो पांच साल के बाद विद इंटरेस्ट हम आपको पैसा लौटा देंगे। तो इस तरह से ये बॉन्ड कहलाता है। लेकिन कभी जब हमारी सरकार को लगता है कि हमारे ही नागरिक क्यों, विदेशी नागरिक भी हमें उधार दे सकते हैं, भाई विदेशों में लोगों के पास बहुत पैसा है और वो निवेश करने के लिए जगह ढूंढते रहते हैं कि भैया एक सेफ जो है ऐसा इंस्ट्रूमेंट दिख जाए, तो बॉन्ड बहुत सुरक्षित है। तो उसके लिए हमने क्या किया है, Bank ऑफ इंग्लैंड से जो है आरबीआई ने एमओयू साइन किया है। इससे क्या होगा कि जो वहां के यूके के Bank है, है ना, यूके के जो बैंक्स हैं वो आसानी से अब जो है ट्रांजैक्शंस कर पाएंगे और हमारा जो clearing corporation of India limited है, सीसीआईएल है, clearing corporation of India limited है, वो आसानी से या स्मूथ ट्रांजैक्शन में मदद करेगा, स्मूथ ट्रांजैक्शन में मदद करेगा।
क्लियर है? स्मूथ ट्रांजैक्शंस जो है वो होंगे क्लियरिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के द्वारा। अब जैसे वहां के Bank हो गए, जैसे हो गया बार्कले Bank है, वो यूके का Bank है दोस्तों। तो अब यूके का Bank है, अगर वो यहां पर जो है बॉन्ड्स का लेन देन करवाएगा, एचएसबीसी Bank हो गया है ना, और विदेशी Bank जैसे और स्टैंडर्ड चार्टर्ड Bank हो गया है ना, न्यूयॉर्क का Bank है, तो ये सारे विदेशी Bank अगर हमारे यहाँ बॉन्ड का लेन देन करवाएंगे तो उनके पैसे का ट्रांजैक्शन आसानी से जो है वो होने लगेगा। किसके साथ सेटलमेंट किया है? Bank ऑफ इंग्लैंड के साथ। किसने किया? आरबीआई ने। अच्छा, आरबीआई का एस्टेब्लिशमेंट तो सब लोग जानते हैं 1935 में हुआ था, फर्स्ट अप्रैल को। लेकिन क्या आप जानते हैं कि Bank ऑफ इंग्लैंड जो है वो सत्रहवीं शताब्दी में एस्टेब्लिश हुआ था 1694 में, 27 जुलाई को, 1694 में 27 जुलाई को। क्लियर है? Bank ऑफ इंग्लैंड की स्थापना हुई थी, लंदन में इसका हेड ऑफिस है दोस्तों। क्लियर है? चलिए अब आगे बात करते हैं। नेक्स्ट है, अगला है हमारा, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। शेषाद्री को आईडीआरसीएल का अध्यक्ष बनाया गया है। क्लियर है? अच्छा, और आपको बता दूं कि ये जो है डेट रिकवरी जो संस्थान है हमारे यहां का, जो भारत की है, India debt recovery resolution company limited, है ना, लिख लीजिए India debt India debt resolution company limited. अच्छा, मैं लिख ही देता हूं, India debt resolution company limited. ये जो है हमारा क्या है? ये जो है हमारा बैड Bank है। क्या है? Bad bank. जब Bank ऑफिसर्स के एग्जाम आप देंगे ना तो हो सकता है आपसे पूछ लिया जाए, क्लर्क एग्जाम में भी पूछा जाएगा कि बैड Bank क्या होते हैं। तो बैड Bank वो होते हैं जो बैंकों से उनका डूबता हुआ खतरे वाला लोन खरीद लेते हैं और फिर खुद उसे वसूलने की कोशिश करते हैं, बैंकों की हेल्प करते हैं एक तरह से लोन वसूलने में। वो लोन जो एनपीए हो चुके, नॉन परफॉर्मिंग एसेट हो चुके, मतलब अब वो परफॉर्म नहीं कर रहे, खतरे में है वो लोन, उनको खरीद लेते हैं। कौन से Bank? Bad banks. तो बैड Bank में से एक है कौन सा? IDRCL, India debt resolution company limited, और शेषाद्री भाई साहब जो हैं ये इसके अध्यक्ष चुनेगा। अच्छा, इससे पहले आईडीआरसीएल के अध्यक्ष जो हैं वो गुप्ता जी थे, है ना, और ये गुप्ता को भाई साहब आपको दिवाकर गुप्ता इनका पूरा नाम है। अब दिवाकर गुप्ता को क्या किया गया है? तो दिवाकर गुप्ता को एनएआरसीएल का चेयरमैन बना दिया गया। दिवाकर गुप्ता जो हैं वो अब किसके चेयरमैन बन गए हैं? एनएआरसीएल के चेयरमैन बन गए।
एनएआरसीएल के चेयरमैन बने। कौन बने? दिवाकर गुप्ता। क्लियर है? अच्छा, अब एनएआरसीएल का फुल फॉर्म भी अगर आपको याद करना है तो national asset reconstruction company limited. ये national asset reconstruction company limited है दोस्तों, है ना। ये भी एनआर, एनएआरसीएल और ये भी क्या है, ये भी एक बैड Bank है। आपसे पूछा जाएगा बैड Bank क्या होता है, तो बैड Bank वो वित्तीय संस्थाएं होती हैं जो बैंकों के लोन डूबने पर या बैंकों के लोन खतरे आने, खतरे में आने पर, जिन्हें हम एनपीए बोलते हैं, ऐसे खतरे वाले लोन बैंकों से वो खरीद लेते हैं थोड़े कम पैसे में कि आप चिंता मत करो, ये लोन हमें दो, हम उसे वसूलने का प्रयास करेंगे। क्लियर है? तो ऐसे जो बैंक्स हैं वो क्या कहलाते हैं, बैड बैंक्स कहलाते हैं। IDRCL, India debt resolution company limited. अच्छा, उसके बाद फिर national asset reconstruction company limited, दोनों का फुल फॉर्म जो है आपको याद रखना है। क्लियर है? अच्छा, एक और बात दोस्तों आपको बता दूं कि ये सारा कुछ जो है बेसिकली सरफेसी एक्ट के अंतर्गत आता है, है ना। बैंकों को अपना लोन वसूलने के लिए इन संस्थाओं की मदद मिल रही है, तो वो किस कानून के तहत मिल रही है? तो securitisation and reconstruction of financial assets and enforcement of securities interest act 2002। मैं आप, मैं फुल फॉर्म इसका बोल रहा हूं, securitisation and reconstruction of financial assets and enforcement of securities interest, SARFAESI act 2002 में आया था। अब आप बोलोगे कि सरफेसी एक्ट क्या है, तो सरफेसी एक्ट वो कानून है जिसने बैंकों को यह अधिकार दिया कि वो अपना लोन वसूलने के लिए इस तरह के बैड Bank या कंपनी, या इन्हें एआरसी भी बोला जाता है, मतलब एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनियां, एआरसी बोला जाता है। तो मतलब ऐसी एआरसीज की मदद ले सकते हैं और ग्राहकों की संपत्ति जो है नीलाम करने से पहले बैंकों को अदालत से पूछना नहीं पड़ेगा। अगर अदा-, ग्राहक लोन नहीं चुका पा रहा है, वो चुका सकता है, तो अपना लोन वसूलने के लिए Bank अपने ग्राहक की प्रॉपर्टी बेच सकता है। ये सारे अधिकार जो है बैंकों को कौन देता है? तो सरफेसी एक्ट देता है, securitisation and reconstruction of financial assets and enforcement of securities interest. ऐसी बहुत सारी शानदार इंफॉर्मेशन आपको मिलती रहेंगी, बस रेगुलर बेसिस पर आकर भैया पढ़ते रहिए। देखो सिंपल सी बात है, हर कोई आजकल पूछता है सक्सेस रेट कितना है। बिल्कुल बिल्कुल मेंस में एमसीक्यू टाइप ही आएगा बेटा, एमसीक्यू टाइप ही आएगा। आप सब लोग पूछते हैं ना सक्सेस रेट कितना है, कितने बच्चों का सिलेक्शन होता है, तो सिंपल सी बात है, हर कोई बोल-, बोलता है कि यार देखो 100 में से ना एक बच्चे का हो जाए बहुत बड़ी बात है, 1000 में से 10 बच्चों का हो जाए बहुत बड़ी बात है। क्लियर है? तो वो सक्सेस रेट कम होने की वजह क्या है, ज्यादा भी हो सकता है, तो कम होने की वजह क्या है कि शुरुआत में जो है उत्साह में तो इतने सारे लोग होते हैं, सर हम भी सिलेक्ट होंगे, हम भी सिलेक्ट होंगे, बस आप पढ़ा दीजिएगा, पढ़ा दीजिएगा, 2024 में तो नौकरी लगवानी है। लेकिन धीरे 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 देखते हैं कि जब सुबह उठने की बारी आती है, सर्दियां बढ़ने लगती हैं, तो फिर वही लोग वहां दिखते हैं जिनमें सच में अंदर आग जल रही है भाई, और बाकी लोग गायब हो जाते हैं। तो ये जो कंसिस्टेंसी मेंटेन करते हैं ना, बहुत कम लोग मेंटेन करते हैं, इसलिए कम लोगों का सिलेक्शन होता है। तो ध्यान रखिए, जो कंसिस्टेंट रहेगा सिलेक्शन होगा, पक्का होगा। Is that clear? तो दोस्तों, आ, ये जो है आज की हमारी क्लास थी, और डेफिनेटली आज की क्लास में थोड़ा सा विलंब हुआ, दोबारा से उसके लिए क्षमा चाहूंगा। आ, लेकिन, आ, हर दिन जो है हमारी ये क्लास बेसिकली कितने बजे, तो ये जो है हमारी क्लास सुबह आठ बजकर तीस मिनट पर शुरू हो जाती है, एट थर्टी ए एम पर शुरू हो जाती है। क्लियर है? इसके बाद दूसरी जो क्लास है वो आपकी नाइन थर्टी पे शुरू हो जाती है, है ना, और वो आपकी मैथ्स की क्लास है। फिर इसके बाद बात करें तो टेन थर्टी पर जो है वो आपकी रीजनिंग की क्लास शुरू हो जाती है, टेन थर्टी ए एम, है ना। और फिर उसके बाद इलेवन थर्टी पर आपकी इंग्लिश की क्लास शुरू हो जाती है, इंग्लिश। तो इसलिए अच्छा, और उसके बाद फिर नंबर आता है आपका बैंकिंग की क्लास का। तो बैंकिंग की क्लास जो है थोड़े से अंतराल के बाद, ताकि आप खाना वाना खा के और आराम से फिर पढ़ाई कर सके, तो वो आती है आपकी दो बजे, टू पी एम, है ना, सुकेश सर जो पढ़ाते हैं। तो ये पांचों क्लासेस हैं, इस टाइम पर आप अटेंड कर सकते हैं। <clears throat> बिल्कुल, have a great day to you all. आप सभी को जो है शुभ दिन, और बेटा ध्यान रखो रेगुलर बेसिस पर जो है जो स्टडी करेगा उसका सिलेक्शन होगा। हम लोग मेहनत कर रहे हैं, आप भी कीजिए। क्लियर है? तो आज के लिए फिलहाल इतना ही, मिलते हैं। ये वीडियो भी मिल जाएगा, ये वीडियो आपके जैसे आज आपकी चौथी क्लास थी, आपको पिछले तीन वीडियो भी मिल जाएंगे। क्लियर है? आपको कुछ नहीं करना है, Khan global studies YouTube channel पर जाना है, banking exams Khan global studies, है ना, चैनल का नाम क्या है, banking exams Khan global studies. इस यूट्यूब चैनल पर जाइए, आपको सारे सब्जेक्ट की जो है प्लेलिस्ट दिख जाएंगी और सारे वीडियोस भी जो है आपको अवेलेबल हो जाएंगे। सबके थंबनेल पर जो है लेक्चर वन, लेक्चर टू, लेक्चर थ्री लिखा हुआ है, है ना। तो ये आज का लेक्चर फोर था, शुरू के तीन लेक्चर पढ़ लो और भैया धमाल से जो है तैयारी शुरू कर दो। तो दोस्तों आज के लिए फिलहाल इतना ही, मिलते हैं कल सुबह साढ़े आठ बजे। जय हिंद।